दोस्तों, अगर आप भी अपने बढ़ते वजन से परेशान हैं और दिन पर दिन आपका पेट निकलता जा रहा है, कमर मोटी होती जा रही है, शरीर के किसी भी पार्ट में मोटापा बढ़ रहा है और काफी उपाय करने के बाद भी अपने बढ़ते वजन को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, तो आप सही जगह पर हैं, क्योंकि आज मैं आपको आजमाए हुए रेमेडी शेयर करने वाला हूं, जिसे आप इस गर्मी के मौसम में आजमा कर अपना वेट लॉस कर सकते हैं। Hello friends, Rudra home remedies में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, अगर ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि जो लोग भी वेट लॉस करना चाहते हैं उनको मदद मिल सके। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस तरह की बहुत सारी होम रेमेडीज इस चैनल पर आती रहती है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको वेट लॉस करने के लिए दो रेमेडी बताऊंगा, जिसमें आपको दोनों ही रेमेडी को फॉलो करना है। और ये दोनों ही रेमेडी बहुत ही आसान है, आप घर पर बनाकर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और इसका रिजल्ट भी आपको बहुत अच्छे से मिलेगा। तो चलिए जानते हैं इस पहले रेमेडी के बारे में। पहले रेमेडी में चाहिए आपको पानी, इसके अलावा चाहिए चिया के बीज। यहाँ पर आपको एक चम्मच की मात्रा में चिया के बीजों का इस्तेमाल करना है। डाइटरी फाइबर से भरपूर होने के कारण चिया के बीज वेट लॉस में आपकी मदद करते हैं। चिया सीड्स फाइबर का हाई सोर्स होता है। इसे लेने से भूख कम लगेगी, डाइजेशन आपका अच्छा होगा और आप अनाप शनाप खाने से भी बचे रहोगे। चिया के बीज में अल्फा लिनोलेनिक एसिड भरपूर होते हैं, जो शरीर में फैट जलाने वाले मेटाबॉलिज्म को बढ़ाते हैं। चिया के बीज में मौजूद फाइबर शरीर में फैट और कार्बोहाइड्रेट के अब्जॉर्प्शन को कम करके फैट जलाने में ये मदद करते हैं। यह कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम और आयरन सहित विटामिन और मिनरल से भरपूर होते हैं। ये सभी तत्व वजन कम करने के लिए जरूरी हैं। अगली चीज लेनी है वह है शहद और नींबू। अगर नींबू और शहद को साथ में लिया जाए तो ये कॉम्बिनेशन तेजी से फैट को कम करता है। ये जो रेमेडी आपको बता रहा हूँ ये आजमाए हुए रेमेडी है, तो आप भी चिया बीज मंगवा लीजिएगा। अगर चिया बीज नहीं मिल रहे हों तो इस रेमेडी की जगह आप कौन सा रेमेडी ले सकते हैं, इसके बारे में भी वीडियो में आगे बताऊंगा। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले चिया सीड्स का इस्तेमाल कैसे करना है। आपको इसके लिए ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। आपको चाहिए एक गिलास गुनगुना पानी, इसमें डालना है आपको एक चम्मच चिया के बीजों को, आधा नींबू निचोड़ देना है और साथ में डालना है एक छोटा चम्मच शहद। इन सभी चीज़ों को ढककर एक घंटे के लिए छोड़ देना है। चलिए जानते हैं अगले रेमेडी के बारे में। इसमें हमने सबसे पहले लिया है जीरा। देखिए, जीरा जो होता है ये मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है। जो भी खाया पिया होता है वो डाइजेस्ट हो जाता है, जिसकी वजह से वेट लॉस में आपकी ये मदद करता है। हमने यहाँ पर लिया है जीरा, इसके साथ लिया है अदरक। यहाँ पर आपको एक इंच का अदरक का टुकड़ा लेना है, इसको इस तरह से कद्दूकस कर लेना है। यह भी हमारे वेट लॉस में बहुत ज़्यादा मदद करता है। और साथ में लेना है धनिया के बीजों को। धनिया के बीजों को लेने से भी आपका मेटाबॉलिज्म बूस्ट होगा, आपका पूरा शरीर डिटॉक्स करने का काम करेगा। अब इसे तैयार कैसे करना है देख लीजिए। धनिया और जीरा को समान मात्रा में लेना है। अगर आपने 50 ग्राम धनिया लिया हो तो 50 ग्राम जीरा लीजिएगा और इन्हें ड्राई रोस्ट कर लीजिएगा।
भूनने के बाद इसे पीस कर इसका पाउडर तैयार कर लेना है। अब क्या करेंगे हम, एक पैन में एक गिलास पानी लेंगे, इसमें डाल देंगे हम इस पाउडर का एक चम्मच। घर पे जो हम नॉर्मल चम्मच का इस्तेमाल करते हैं उसी चम्मच का इस्तेमाल करना है और साथ में डाल देना है इस अदरक को। हमें इस पानी को लगभग चार से पाँच मिनट तक मीडियम आंच में आराम से उबलने देना है ताकि इन औषधियों के गुण जो हैं इस पानी में अच्छे से मिल जाए। चार से पाँच मिनट हमने इसे उबाल लिया है। इसे हम कप में छान कर निकाल लेंगे। देखिए हमारा ये वेट लॉस ड्रिंक बनकर तैयार हो गया है। इसे बनाकर घर पर जरूर इस्तेमाल करके देखिएगा। हमने यहाँ पर दो ड्रिंक बनाए हैं, एक है चिया बीज और एक है हमारा ये चाय। इस चाय का सेवन आपको गुनगुना करना है, वो भी सुबह के समय। सुबह नाश्ता करने के एक घंटे पहले इस चाय को आराम से सिप सिप करके पी लेना है। एक बात का विशेष ध्यान रखना है कि आपको इसे लेने के एक घंटे तक कुछ भी खाना पीना नहीं है, है ना, नहीं तो ये काम नहीं करेगा। आप एक घंटे के बाद अपना ब्रेकफास्ट ले सकते हैं और ब्रेकफास्ट भी लेना है तो आपको हाई फाइबर हाई प्रोटीन वाला फूड ही लेना है। जंक फूड या मैदे वाली चीज़ें भी नहीं खाना है। अगर आप वजन कम करना चाहते हो तो खाने पीने में थोड़ा सा आपको परहेज करना जरूरी है। सुबह हमने इस ड्रिंक को ले लिया, अब इस चिया बीज को कब लेना है? इन बीजों का सेवन आपको दोपहर के खाना खाने के 30 मिनट पहले करना है। आप खाना खाने के पहले आप इसे बना लीजिएगा और आधे घंटे पहले आपको इसे चिया बीज के ड्रिंक को लेना है। अगर आपके पास चिया बीज नहीं है, नहीं मिल रहा है, तो उसकी जगह क्या कर सकते हैं आप? चिया बीज की जगह आप चने के सत्तू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप भुना हुआ चना तो जानते होंगे, आपको बाजार से भुना हुआ चना ले आना है और जौ लाना है बारले। अगर आप एक किलो भुना हुआ चना ला रहे हैं तो यहाँ पर इसमें 300 ग्राम आपको जौ मिलाना है। जौ को भी आप घर पर भून लीजिएगा, नहीं तो आप चना और जौ साथ में भूनकर इसे पीसकर इसका पाउडर तैयार कर सकते हैं। ये जो पाउडर आप तैयार करेंगे यही है सत्तू। सत्तू ड्रिंक घर पर बना लीजिए। चार चम्मच सत्तू बाउल में लीजिए, इसमें धनिया पत्ती या फिर पुदीना पत्ती, काला नमक, जीरा पाउडर मिलाकर इसका ड्रिंक तैयार कर लीजिए। और इस ड्रिंक का सेवन आप खाना खाने के 40 से 45 मिनट पहले कर लीजिए और इस गर्मी के मौसम तक कर सकते हैं। अगर आप चिया बीज का सेवन कर रहे हैं तो आप खाना खाने के एक से डेढ़ घंटे के बाद इस सत्तू ड्रिंक का सेवन कर सकते हैं। यानी जब भी आपको भूख लगे तो सत्तू का शरबत बना लीजिए और पी लीजिए। इससे आपका शरीर में मोटापा बिल्कुल भी नहीं बढ़ेगा, बल्कि मोटापा जो बढ़ा हुआ है वो कम होता चला जाएगा। सत्तू के भी अपने बहुत से फायदे मिलते हैं। इसके अलावा आप फिजिकल एक्टिविटी रखिए, जिम वगैरह जाइए, योगा एक्सरसाइज कीजिए। अगर आप नहीं कुछ कर सकते हो तो वॉक तो कर सकते हो, आधा घंटा वॉक कर लीजिए, रनिंग कर लीजिए, जो आपसे बन पड़े वो जरूर कीजिए। खाना पचाने के लिए वर्जिश करना बहुत ही जरूरी है। आप कहोगे कि भाई मैं रेमेडी ले रहा हूँ, नुस्खा ले रहा हूँ, मोटापा कम आप ही आप हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होता। आपको फिजिकल एक्टिविटी रखना ही पड़ेगा। चीनी खाना कम कर दीजिए और हो सके तो फ्रिज वाला पानी भी पीना बंद कर दीजिए। इसकी जगह आप घर पर मटका ले आइए और मटकी का पानी पीजिए और साथ में बताया गया रेमेडी का सेवन कीजिए। इन सभी चीजों को फॉलो करने के बाद पंद्रह दिन के बाद अपना वेट चेक कीजिएगा। यकीन मानिए आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो आज इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ ये वीडियो, ये जानकारी अच्छी लगी होगी। कैसी लगी आप हमें कमेंट करके बताइएगा। मिलता हूँ अगले वीडियो में। अपना ख्याल रखिए, परिवार का ख्याल रखिए। धन्यवाद।